नमस्कार दोस्तों, study with gyan prakash में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज 27 जनवरी है, आइए शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर। तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में इसरो ने गगनयान मिशन के लिए हाई थ्रस्ट विकास इंजन का सफलतापूर्वक परीक्षण कहां पर किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि महेंद्रगिरी, जो कि स्थित है तमिलनाडु में। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर यह प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि गगनयान मिशन ये 2022 के अंत में लॉन्च होगा और यह एक मानव सहित यानी कि इंसान भी इसमें जाएंगे बैठकर, कहाँ पर? अंतरिक्ष में। तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने हाई थ्रस्ट विकास इंजन को सफलतापूर्वक टेस्ट कर लिया है। इस साल के अंत में लॉन्च होने वाले गगनयान मिशन की तैयारी के तहत इंजन को 25 सेकंड की अवधि के लिए निकाल दिया गया था। इसरो के अनुसार गगनयान मानव अंतरिक्ष मिशन के विकास इंजन ने, जो इंजन है उसका नाम है विकास इंजन, तमिलनाडु के महेंद्रगिरी में इसरो प्रोपल्सन कॉम्प्लेक्स में 25 सेकंड की अवधि के लिए योग्यता परीक्षण किया। इसरो की स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में। वर्तमान में चेयरमैन कौन है? के सिवन की जगह आ गए हैं एस सोमनाथ। तो दो बिंदु आप याद रखिएगा, दो पॉइंट आप याद रखिएगा for all the upcoming exams कि वर्तमान में जो इसरो के चेयरमैन हैं वो हैं एस सोमनाथ। और ये भी याद रखना कि जो मानव अंतरिक्ष मिशन है गगनयान, ये 2022 के अंत में इसरो लॉन्च करेगा। देखिए फ्रेंड्स, आपकी तैयारी अच्छे से चलती रहे, कुछ इकोनॉमिक फ़ायदा आपको मिलता रहे, कुछ पैसे भी आप कमा सकें, इसके लिए सरकारी सुविधा इन्फो नामक एक यूट्यूब चैनल बनाया गया है। इस चैनल पर हम आपको सरकारी जो भी योजनाएं चलती हैं उसमें किस प्रकार से आप अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे और किस प्रकार से आप कुछ पैसा प्राप्त कर सकते हैं, जैसे कि ई श्रम कार्ड होता है, पीएम किसान योजना चल रही है, इसके अलावा जो विभिन्न स्कॉलरशिप्स होते हैं, वोटर आईडी कार्ड आप कैसे बनाएंगे, आधार कार्ड संबंधी जो त्रुटियां होती हैं कैसे दूर करेंगे, ये सारी जानकारियां आपको इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड की जाती हैं। और एक चैनल और भी है ताकि आप मोटिवेटेड रहें। इस चैनल पर यानी कि बी विनर नामक जो चैनल है, इस चैनल पर हम आपको वो सारी जानकारी प्रोवाइड करते हैं जो कि जो जानकारियाँ एक आम स्टूडेंट को टॉपर बना सकती हैं। और इस पर हम आपके लिए जितने भी टॉपर्स होते हैं उनके द्वारा जो स्ट्रेटजी इस्तेमाल में लाई जाती है सारी चीज़ें आपको शेयर करते हैं। तो दोनों चैनल आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। 2022 में कितने लोगों को पद्मपुरस्कार से सम्मानित किया गया? देखिए फ्रेंड्स, 2022 में जो पद्मपुरस्कार हैं इनकी घोषणा 25 जनवरी को की गई थी। 25 जनवरी को वोटर्स डे भी होता है, आप जानते ही हैं। और कुल मिला के देखा जाए तो 128 लोगों को पद्मपुरस्कार देने की बात कही गई है।
तो 2021 में भारतवर्ष का तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया गया, ये तो आप जानते ही हैं। कुल 128 लोगों को पद्म पुरस्कार देने की घोषणा की गई। चार लोगों को मिलेगा पद्म विभूषण, ठीक है, सात लोगों को मिलेगा पद्म भूषण और 107 लोगों को मिलेगा पद्मश्री। पद्म विभूषण से जो चार लोग सम्मानित किए गए हैं उनके नाम सुनिए। महाराष्ट्र से सुश्री प्रभा अन्ने, उत्तर प्रदेश के रहने वाले थे और मरणोपरांत इनको यह सम्मान दिया जा रहा है। नाम है श्री राधेश्याम खेमका, साहित्य और शिक्षा क्षेत्र से जुड़े थे। जनरल बिपिन रावत मरणोपरांत सिविल सेवा उत्तराखंड और श्री कल्याण सिंह मरणोपरांत पब्लिक अफेयर्स उत्तर प्रदेश। तो ये वो चार लोग हैं जिनको पद्म विभूषण से सम्मानित किया जाएगा। भारत को टोकियो ओलम्पिक 2020 में स्वर्ण पदक दिलाने वाले ओलंपियन नीरज चोपड़ा को कौन सा पद्म पुरस्कार दिया गया है? जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि जो पद्म पुरस्कार होते हैं उसमें तीन वर्गीकरण होता है, तीन श्रेणियां होती हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। तो यहाँ पर जो उत्तर हो जाएगा वो होगा पद्मश्री, यानी कि विकल्प सी आपका यहाँ पर करेक्ट है। भारत को टोकियो ओलंपिक में स्वर्ण पदक दिलाने वाले भाला फेंक खिलाड़ी नीरज चोपड़ा को पद्मश्री से सम्मानित किया जाएगा। टोक्यो पैरालंपिक खेलों में रजत पदक जीतने वाले देवेंद्र झाझरिया को पद्म भूषण मिलेगा। केरल में कलारी पट्टू सिखाने वाले शंकर नारायणन मेनन को पद्मश्री से सम्मानित किया जाएगा। तो पद्म पुरस्कारों से संबंधित जितने भी खिलाड़ी हैं उनकी लिस्ट आइए आपको दिखाते हैं। जैसे कि देवेंद्र झाझरिया भाला फेंक राजस्थान से हैं, इनको मिलेगा पद्म भूषण। नीरज चोपड़ा को मिलेगा पद्मश्री, भाला फेंक हरियाणा से हैं। सुमित अंतिल ये भी भाला फेंक से ही संबंधित हैं, हरियाणा से, इनको मिलेगा पद्मश्री। प्रमोद भगत को मिलेगा बैडमिंटन से संबंधित हैं, ओडिशा के रहने वाले हैं, पद्मश्री। शंकर नारायण मेनन चुंडाइल, शंकर नारायणन मेनन चुंडाइल ये कलारी पैट्टू से संबंधित हैं, केरल से हैं, इनको मिलेगा पद्मश्री। इसके अलावा फैजल अली डार, अवनी लेखरा, वंदना कटारिया और ब्रह्मानंद संखवालकर को मिला मिलेगा क्या? पद्मश्री पुरस्कार इनको प्रोवाइड किया जाएगा। अगला क्वेश्चन होगा, केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए CGHS की वेबसाइट और my C G S my C G H S app को हाल ही में किसने लॉन्च किया है? तो दोस्तों इसको लॉन्च किया गया है स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया के द्वारा। CGHS मतलब central government health scheme, central government health scheme CGHS।
तो इसकी वेबसाइट और एक ऐप लॉन्च किया गया है डॉक्टर मनसुख मंडाविया के द्वारा। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने CGHS की उन्नत वेबसाइट और MyCGHS App को लॉन्च किया है। सरकार की इस पहल से नई सुविधाओं और बेहतर उपयोगकर्ता अनुभव के साथ CGHS से जुड़े 40 लाख लोगों को फायदा होगा। CGHS से केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को लाभ मिलता है। तो याद रखिएगा, CGHS means central government health scheme. Bharat में इलेक्ट्रिक वाहनों पर बैंकिंग रिपोर्ट हाल ही में किसने जारी किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा option C, Rocky Mountain Institute और नीति आयोग ने क्रमशः मिलकर। तो दोस्तों बेसिकली नीति आयोग ने 22 जनवरी को यह रिपोर्ट जारी की है, जिसका टाइटल है banking on electric vehicles in India. Report को नीति आयोग और अमेरिका स्थित एक एनजीओ है रॉकी माउंटेन इंस्टीट्यूट और आरएमआई इंडिया के सहयोग से जारी किया गया है। रिपोर्ट का नाम क्या है? Banking on electric vehicles in India. गणतंत्र दिवस 2022 के अवसर पर कुल कितने पुलिस कर्मियों को वीरता के लिए पुलिस पदक सहित राष्ट्रपति पदक से सम्मानित किया गया? तो इसका उत्तर हो जाएगा 939, यानी कि विकल्प सी आपका यहाँ पर करेक्ट है। केंद्र सरकार ने मंगलवार 25 जनवरी को गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर विभिन्न केंद्रीय और राज्य पुलिस बलों के जवानों को नौ सौ उनतालीस, नाइन थर्टी नाइन सेवा पदक देने की घोषणा की है। इनमें वीरता के लिए दिए जाने वाले एक सौ नवासी पदक भी शामिल हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने उन जवानों के नामों की सूची जारी की जिन्हें वीरता के लिए पुलिस पदक, विशिष्ट सेवा के लिए राष्ट्रपति के पुलिस पदक और सराहनीय सेवा के लिए पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है। सबसे ज़्यादा 115 वीरता पदक जम्मू कश्मीर पुलिस को दिए गए हैं। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल को 30 पदक, छत्तीसगढ़ पुलिस को 10 पदक, ओडिशा पुलिस को 9 पदक और महाराष्ट्र पुलिस को 7 पदक हासिल हुए हैं। प्रवक्ता के अनुसार 88 जवानों को विशिष्ट सेवा पदक और छह सौ बासठ जवानों को सराहनीय सेवा पदक से भी नवाजा गया है। हाल ही में असम वैभव सम्मान से किसे नवाजा गया? तो उत्तर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए, यानी कि रतन टाटा को। तो दोस्तों असम सरकार ने उल्लेखनीय काम करने वाले समाज के अलग-अलग वर्गों के 19 लोगों को 3 पुरस्कारों से सम्मानित करने का ऐलान किया है। असम के मुख्यमंत्री ने बताया कि सरकार देश के जाने माने उद्योगपति रतन टाटा को असम वैभव सम्मान देगी। 5 लोगों को असम सौरभ सम्मान मिला, मिलेगा। असम सौरभ नामक जो सम्मान है ये 5 लोगों को दिया जाएगा। और अस, जो असम सौरभ सम्मान है उनमें ओलंपिक में पदक जीतने वाली बॉक्सर लवलीना बोरगोहेन भी शामिल हैं। असम गौरव सम्मान में तेरह लोगों को सम्मानित किया जाएगा। इनके नाम मुनीन्द्र नाथ नगाते, मनोज कुमार बसुमतारी, हेमप्रभा चुटिया, धरनीधर बोरो, डॉक्टर बसंत हजारिका, खोर सिंह तेरांग, श्रीमती नमिता कलिता, कौशिक बरुआ, बाबी हजारिका, आकाश ज्योति गोगोई, बोरनिता मोमिन, कल्पना बोरो और डॉक्टर आसिफ इकबाल शामिल हैं। जिन लोगों को असम गौरव सम्मान भी चुना गया है उसमें पांच महिलाएं हैं। ऑल ओवर देखा जाए तो 19 लोगों में छह महिलाएं शामिल हैं। जनवरी 2022 में किसने आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाने के लिए एक विशेष रेलगाड़ी को स्टार्ट किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि दिल्ली मेट्रो ने। देखिए friends, Delhi metro rail corporation ने यमुना बैंक मेट्रो स्टेशन पर चल रहे आज़ादी के अमृत महोत्सव के एक हिस्से के रूप में एक मेट्रो ट्रेन को शुरू किया है। यह ट्रेन तब तक चलेगी जब तक आज़ादी का अमृत महोत्सव जारी रहेगा। कोचों को इतिहास को दर्शाने वाले नारों और चित्रों से सजाया गया है, तो इस ट्रेन में यात्रा करना एक अलग ही अनुभव होगा। सीमा सड़क संगठन के 10 कर्मियों को पहली बार प्रशंसा प्रमाण पत्र किसने प्रदान किया है? तब इसका उत्तर जाएगा फ्रेंड्स, तो यहाँ पर जो विकल्प हैं उसमें है ऑप्शन बी, लद्दाख के जो उपराज्यपाल हैं राधा कृष्ण माथुर। राधा कृष्ण माथुर ने सीमा सड़क संगठन बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के 10 कर्मियों को प्रशंसा प्रमाण पत्र दिया है। यहाँ पर जो अन्य विकल्प हैं उसमें मनोज सिन्हा जी को आप जानते होंगे, ये जम्मू और कश्मीर के उपराज्यपाल हैं, जबकि राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर ये गवर्नर हैं, किस प्रदेश के? हिमाचल प्रदेश के। और राजनाथ सिंह आप जानते ही हैं, ये हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं। तो फ्रेंड्स अब बात करेंगे राधा कृष्ण माथुर के बारे में, जो कि उपराज्यपाल हैं लद्दाख के, और लद्दाख के बुनियादी ढांचे के निर्माण और रख रखाव के लिए उनके असाधारण योगदान के लिए सम्मानित किया गया है, यानी कि बीआरओ के 10 कर्मचारियों को सम्मानित किया गया है राधा कृष्ण माथुर के द्वारा। बीआरओ जो है ये भारत के सबसे चुनौतीपूर्ण इलाकों में बुनियादी ढांचे का निर्माण और रख रखाव करने वाला एक प्रमुख संगठन है। इसकी स्थापना हुई थी 7 मई 1960 में। वर्तमान में चेयरमैन कौन है, अध्यक्ष कौन है? राजीव चौधरी हैं। हाल ही में AVGC centre of excellence launch करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? देखिए फ्रेंड्स, आप हॉलीवुड और बॉलीवुड की फिल्में देखते होंगे, जो फिल्में थोड़ी सी कॉमिक टाइप बनती हैं, जैसे कि हिंदी में फिल्म आई थी क्रिश टाइप फिल्म जो बनती है और एवेंजर टाइप, उसमें जो स्पेशल इफेक्ट होते हैं उसमें एनिमेशन, विजुअल इफेक्ट, गेमिंग और जो कॉमिक होते हैं, ये सारी चीज़ें, ये सारी टेक्नोलॉजी प्रयोग में लाई जाती है। तो इसी के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना की जाएगी, कहाँ पर? कर्नाटक में की जाएगी। तो विकल्प बी इसका करेक्ट है। देखिए फ्रेंड्स, बात करेंगे कर्नाटक की, तो राजधानी बेंगलुरु में है। वर्तमान में बसवराज बोम्मई जो हैं ये कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं, और थावरचंद गहलोत जो हैं ये कौन है? ये गवर्नर हैं कर्नाटक के।
तो ये थे आज के टॉप टेन एमसीक्यूज और उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तब आप इसे लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच दोस्तों इसे शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको पसंद आए तो तब आप नीचे कमेंट करके हमें अपनी राय से अवगत करा सकते हैं। शीघ्र ही मिलेंगे हम आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।